Hi divine family, welcome back to the channel. How are you all? I hope आप सब बहुत अच्छे हैं, डिवाइनली ब्लेस्ड हैं, सेफ हैं, सिक्योर हैं एंड टोटली PROTECTED हैं। फ्रेंड्स, आज का डाउनलोड मैं आप सबके साथ शेयर करूँ उससे पहले मैं आप सबको ये ज़रूर बताऊँगी कि मेरा फेसबुक पर कोई पेज नहीं है। मेरे नाम से, मेरे इस चैनल के नाम से किसी ने फेक पेज फेसबुक पर बनाया हुआ है, ठीक है, और, और अपना व्हाट्सएप नंबर देकर वो पर्सन लोगों को पर्सनल रीडिंग देने के बहाने आप सबसे पैसे ऐंठ रहा है, लोगों से पैसे ऐंठ रहा है, ठीक है। तो अगर आपको फेसबुक पर अपने इस चैनल के नाम से कोई पेज दिखता है तो वो डेफिनेटली नकली पेज है, फेक पेज है, ठीक है। कोई फेकस्टर है, कोई स्कैमर है, तो आपको इस तरह के फेकस्टर और स्कैमर्स से बचने की ज़रूरत है। तो इस तरह के फेकस्टर्स और स्कैमर्स से आप सावधान रहिएगा। अपने इस चैनल से मिलता जुलता नाम अगर आपको कहीं पर दिखता है, कहीं फेसबुक पर या इंस्टाग्राम पर, तो वो डेफिनेटली नकली पेज है, फेक पेज है। इस चैनल के अलावा मैं कहीं पर भी रीडिंग्स प्रोवाइड नहीं करती हूँ, ठीक है। और आपको अगर पर्सनल रीडिंग बुक करनी है मेरे साथ तो आप मुझे पर्सनली मेल कर सकते हैं मेरे ईमेल आईडी divine24hrs@gmail.com पर। वहाँ पर मैं पर्टिकुलरली आपकी एनर्जी चैनलाइज करती हूँ और आपके जो भी क्वेरीज होते हैं उसके आंसर्स फाइंड आउट करती हूँ, ठीक है। तो आते हैं आज के डाउनलोड पर। तो आज का डाउनलोड कुछ इस तरह से है कि आपके लाइफ में डेफिनेटली कुछ परिवर्तन आए हैं, कुछ पॉजिटिव परिवर्तन आए हैं, लेकिन मैं देख रही हूँ कि आप में से कुछ लोगों के आ, हो सकता है छोटी मोटी हेल्थ इश्यूज हो रहे हों आपको। मैं हेल्थ इश्यूज देख रही हूँ आपके अराउंड। ये और कुछ नहीं, किसी तरह की कोई नेगेटिव एनर्जी है जो आपको you know परेशान कर रही है, जो आपके आसपास रहकर you know आपके पॉजिटिव बदलावों में इम्पैक्ट डालना चाह रही है। हो सकता है आपको रात के समय चक्कर वगैरह आ रहे हो, ठीक है, या फिर आपको हो सकता है किसी तरह से कुछ हेडेक वगैरह हो रहा हो, या कुछ बैक एक हो रही है, बैक पेन हो रहा है, ठीक है। तो आपको किसी तरह की कोई नकारात्मक ऊर्जा है जो परेशान करने का प्रयास कर रही है, ठीक है। ये चीज़ बहुत क्लियरली आ रही है। तो आपको बताया जा रहा है कि अपने आप को क्लेंस करिए और आपको फिलहाल सॉल्ट बाथ लेने की ज़रूरत है। और अगर आप किसी तरह के कोई यू नो स्पिरिचुअल वाटर से, जैसे कि अगर आप नहाने वाले जल में थोड़ा सा गंगा जल मिला लें तो आप उससे नहा सकते हैं, उससे स्नान कर सकते हैं, जिससे कि आपकी एनर्जी पूरी तरह से क्लेंज हो जाए, ठीक है। जो नकारात्मक ऊर्जा आपको परेशान करने का प्रयास कर रही है, वो जो नकारात्मक ऊर्जा आपके आभा मंडल में प्रवेश करने का प्रयास कर रही है, ठीक है, आपको इफेक्ट नहीं कर पा रही है वो, ठीक है। आप कहीं से भी यू नो अपनी तबीयत में ज़्यादा इम्पैक्ट नहीं देख रहे हैं, लेकिन आपको छोटा मोटा रूप में आभास ज़रूर हो रहा है, ठीक है। आपको पता है कि कुछ आ, कोई ऐसी गलत <coughs> कुछ ऐसी एनर्जी है जो मुझे रोक रही है आपको ये सब बताने से। तो कुछ ऐसी एनर्जी आपके आसपास ज़रूर है जो आपके आभा मंडल में, आपके ऑरा में प्रवेश करना चाह रही है, ठीक है, आपके सुरक्षा घेरे में प्रवेश करना चाह रही है। और आपको बताया जा रहा है कि अपने आप को क्लेंस करिए। हो सकता है आप भीड़ भाड़ में कहीं गए हो, ठीक है, तो आपने हो सकता है किसी तरह की कोई नेगेटिव एनर्जी कैच कर ली हो, तो उस वजह से भी पॉसिबल है कि कोई नकारात्मक ऊर्जा आपके you know आसपास आपकी एनर्जी में प्रवेश करना चाह रही है, जिसके चलते आपको जिसके चलते आपको छोटे छोटे साइन मिल रहे हैं, आपको सिम्टम्स फील हो रहे हैं कि ज़रूर कोई नेगेटिव एनर्जी है आपके आसपास जो आपको आपके ऊपर अपना प्रभाव डालना चाह रही है, ठीक है। तो ऐसी कोई नेगेटिव एनर्जी आप पर प्रभाव नहीं डाल पाएगी, मैं बता दूं, ठीक है। किसी भी तरह की कोई नेगेटिव एनर्जी आपको इफेक्ट नहीं कर पाएगी, क्योंकि मैं चाहती हूँ कि वो नेगेटिव एनर्जी वहीं वापस भेज दी जाए जहाँ से वो आई हो। जो भी नेगेटिव एनर्जी है वो मेरे कलेक्टिव्स के जीवन से दूर हो जाए एंड uh, मेरे कलेक्टिव्स पूरी तरह से अपनी पॉजिटिव लाइफ को एंजॉय कर पाए। सो, जिस दौरान मैं आप सबको ये सब बता रही हूँ, मुझे you know throat चक्रा में कुछ ब्लॉकेज फील हो रहा है। सो डेफिनेटली कुछ नेगेटिव एनर्जी मुझे फील हो रही है जो आपको uh, ये सब जानने नहीं देना चाहती है, जो ऐसा चाहती है कि आपको ये सब चीज़ें मालूम ना पड़े, ठीक है। तो डेफिनेटली आपको इस बात का ध्यान रखना है कि आपको सॉल्ट बाथ वगैरह लेना है, और अगर हो सके तो किसी तरह का कोई you know पवित्र जल अगर आप पी सकें, अगर आप किसी भी तरह के पवित्र जल को अपने पीने वाले पानी में मिलाकर अगर आप उसको पी सकें तो बहुत अच्छा होगा। ये भी मुझे चैनलाइज मैसेज आया आपके लिए, राइट। तो आते हैं अपने सुपर thanks पर, ठीक है। जिन लोगों ने मेरे लिए सुपर thanks भेजा है, प्यारे प्यारे गिफ्ट्स भेजे हैं, मैं उन सब के नेम्स शाउट आउट करना चाहूँगी और उन सब की तरफ ये पॉजिटिव एनर्जी मल्टीप्लाई करके भेजना चाहूँगी। मैं चाहती हूँ जितना आपका हृदय उदार है, ठीक है, उसी उदारता के साथ माता महालक्ष्मी की कृपा आप पर हमेशा बनी रहे और आपके जीवन में अपार धन का वास हो, राइट। सो सबसे पहला नेम जो मैं शाउट आउट करना चाहूँगी वो है Harvinder Kaur. Thank you so much Harvinder, thanks a lot. Shivay, thank you so much Shivay, thanks a lot. Critical N, thank you so much, thanks a lot. आपका नेम नहीं है बट ये यूज़र नेम है तो मैं उसको रीड आउट कर रही हूँ।
Dapper Lizard from Canada, thank you so much, thanks a lot. Anika, thanks a lot. Sandy Garg, thank you so much Sandy. Rashid Abdul, thank you so much, thanks a lot. Payal Mishra, thank you so much, thanks a lot. So thank you so much all of you, thank you so much for your appreciation. आपने जो प्रोत्साहन दिया, आपने जो प्यार ये मेरे लिए भेजा है, ये बहुत ही ज़्यादा स्पेशल है मेरे लिए and it means a lot to me. Thank you so much, thanks a lot. So आते हैं आज की रीडिंग पर। सो फ्रेंड्स, अभी मैं फ़िलहाल अदरक वाली चाय भी इंजॉय कर रही हूँ और मुझे ये भी पता है कि आप में से बहुत सारे लोगों को अदरक वाली चाय पसंद है, right? So I would like to dedicate this अदरक वाली चाय टू ऑल ऑफ you. या तो आते हैं, देखते हैं आपके लिए क्या मैसेज आ रहे हैं आज ओरेकल्स से। ओके, हम्म, my dear angels, क्या मैसेज आ रहे हैं मेरे कलेक्टर्स के लिए? Dear spirit guides, my dear angels, my dear ancestors, क्या मैसेज आ रहा है मेरे कलेक्टर्स के लिए? Please provide the message for my collectors. Please provide the message for my collectors. Okay. Okay, two of them are there. Yeah. Right. Okay. Take your life and enjoy it. Yes. तो आपको अपनी लाइफ को एंजॉय करने के लिए कहा जा रहा है, ठीक है? या you are alive, so take your life and enjoy it. You were born with the right to be happy. Yes, to love and to share your love. Just to be, to take a risk and enjoy your life is all that matters. तो जिस किसी के लिए भी ये मैसेज आ रहा है, जिस किसी की भी एनर्जी आज मैं चैनलाइज कर रही हूँ, आप का ये अधिकार है, ठीक है, कि आप प्रसन्न रहें, आप खुश रहें, आप हैप्पी रहें, क्योंकि आप अपने पुण्य को भोगने के लिए इस पृथ्वी पर आए हैं, ठीक है। आपने पास्ट लाइफ में बहुत सारे पुण्य करे हैं, राइट। मेरी एक और रीडिंग में ये डाउनलोड आया था कि आप, आपने बहुत सारे पुण्य करे हैं। हो सकता है आपके राइट साइड में कोई बर्थ मार्क हो, आपकी राइट साइड, आपके you know body के राइट पार्ट में कहीं पर भी कोई बर्थ मार्क हो सकता है। अगर ऐसा है तो आप सिर्फ पुण्य को भोगने के लिए आए हैं, आप खुश रहने के लिए आए हैं, आप प्रसन्न रहने के लिए आए हैं। लेकिन कुछ ऐसे लो वाइब्रेशनल लोग हैं जो आपको परेशान करते रहते हैं, ठीक है, आपके जीवन में डिस्टर्बेंस क्रिएट करना चाहते हैं।
Right. Love your nature and your body. Yes, तो आपको अपने आप से प्रेम करना है, आपको स्वयं से प्रेम करना है, आपको सीखना है, है ना। Your own body is a manifestation of God. तो आप जो कोई भी हैं, आपकी जो बॉडी है, आपका जो शरीर है, वो ईश्वर की you know imagination है, उनकी मैनिफेस्टेशन है। उन्होंने बहुत सोच समझ कर आपको बनाया है। And if you honour your body, अगर आप अपनी बॉडी को ऑनर करते हैं, practice giving love to every part of your body, okay, this will plant a seed of love in your mind, and when they grow you will love, honour and respect your body immensely. आपको अपनी बॉडी के हर पार्ट से प्रेम होना चाहिए, ठीक है। आपको ये बताया जा रहा है क्योंकि आप ईश्वर का मैनिफेस्टेशन है, ईश्वर ने आपको मैनिफेस्ट किया है, उन्होंने आपको, अ, you know तपस्या से बनाया है, उन्होंने आपकी मनोकामना करी है, ठीक है। आपकी बॉडी इतनी स्पेशल है उनके लिए, तो आपको बोला जा रहा है अपनी बॉडी से प्रेम करिए, उसके हर एक पार्ट से। आपकी आँखें बहुत सुंदर हैं, अपने आप को प्रैक्टिस करिए, बोलिए ये बात अपने आप से, है ना। आपकी पूरी बॉडी ईश्वर ने बनाई है, उन्होंने मैनिफेस्ट करी है, उसका आदर करिए, उसका सम्मान करिए, ये चीज़ बोली जा रही है। स्वयं से प्रेम करना सीखिए, है ना, स्वयं को महत्व दीजिए, राइट। सो देखते हैं क्या कार्ड्स आ रहे हैं आपके लिए, टैरो से क्या मैसेज आ रहा है। डियर एंजल्स प्लीज़ मेरे कलेक्टिव्स के लिए मैसेजेस प्रोवाइड करिए। Okay, one card flipped. Hmm, yes. Dear angels, और क्या मैसेज आ रहा है मेरे कलेक्टिव्स के लिए, प्लीज़ प्रोवाइड करिए। क्या मैसेज आ रहा है मेरे कलेक्टिव्स के लिए, क्या मैसेज आ रहा है मेरे कलेक्टिव्स के लिए, प्लीज़ प्रोवाइड करिए मैसेजेस। क्या मैसेज आ रहा है मेरे कलेक्टिव्स के लिए? ओके, हम्म, राइट, क्या मैसेज आ रहा है मेरे कलेक्टिव्स के लिए? ओके, हम्म, या सो किसी का दिल टूटा है, कुछ कोई आपको लव ऑफर करना चाह रहा है। हम्म, ओके, देव के ऊपर वो यहीं पर, अ, चीख रहा था, चिल्ला रहा था, उसके ब-, दोस्त चिल्ला रहे थे।
ओके राइट सो यहाँ पे जो राशियाँ आ रही है, मैं आपको एक बार राशियाँ बता देती हूँ सारी। हम्म। कर्क राशि, मिथुन राशि, कुंभ राशि और तुला राशि। यहाँ ये राशियाँ हैं यहाँ पे। यस राइट हम्म। मुझे दिख रहा है आपने हो सकता है कुछ किसी से दूरी हो गई है, किसी से डिस्टेंस है है ना? कोई सेपरेटेड है, कोई पर्सन है जिससे आपने अपने आप को डिस्टेंस किया है, जिसकी वजह से आपके जीवन में एक पॉजिटिविटी आई है you know एक पॉजिटिव चेंज आया है। यस yes. आपके अंदर मैं देख रही हूँ किसी तरह की कोई गॉडेस एनर्जी है, ठीक है? गॉड गॉडेस एनर्जी आप दी एम्प्रेस हैं, ठीक है? अगर आप मेल हैं और ये वीडियो देख रहे हैं तो आप हो सकता है एम्परर एनर्जी कैरी करते हैं, ठीक है? एम्प्रेस और एम्परर सेम एनर्जी की बात करता है, ठीक है? तो आपकी जो एनर्जी है वो डिवाइन है, दिव्य है, ठीक है? दिव्य शक्तियों का अंश है आप। यहाँ पे यही बात बोली जा रही है। और आपको ये बताया जा रहा है कि आपकी विक्ट्री हुई है किसी चीज़ में। हो सकता है आपके जीवन से आ, कुछ नेगेटिव लोग हो सकता है वो दूर गए हैं, उनसे कुछ दूरी हुई है आपकी। ये कोई ऐसा पर्सन भी मुझे लग रहा है, हो सकता है जो आपके साथ you know कुछ आ, आ, मुझे कुछ लव वाली सिचुएशन लग रही है। हो सकता है कोई आपसे you know love में था, कोई इंटरेस्टेड था आप में। यहाँ पे मुझे ये भी दिख रहा है, हो सकता है कोई आप में इंटरेस्टेड था, लेकिन उन्होंने you know खुद ही सैबोटाज किया इस रिश्ते को, इस रिलेशनशिप को। उन्होंने किसी भी तरह का कोई एक्शन नहीं लिया, राइट? ऑल्दो वो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टेड थे आप में, लेकिन आपकी तरफ से उनको कोई ऐसे सिग्नल्स नहीं मिले, साइंस नहीं मिले, जिसकी वजह से उन्होंने you know आपके जीवन से डेफिनेटली डिस्टेंस करना ही प्रेफर किया। एंड uh, अब वो आपके जीवन से हो सकता है uh, दूर हो गए हैं, डिस्टेंस हो गया है। मैं किसी तरह का ट्रैवलिंग भी देख रही हूँ, हो सकता है आप कहीं ट्रैवलिंग कर रहे हैं। एंड ओवरऑल मैं देख रही हूँ कि ये जो भी uh, निर्णय आपने लिया है, जो भी डिसीजन आपने लिया है, इसमें आपकी जीत निर्धारित है, ठीक है? आपने बहुत ही अच्छा फैसला लिया है और जिसकी वजह से आपको डेफिनेटली ईश्वर ने बहुत ज़्यादा सराहा है और ईश्वर आपके इस डिसीजन को बहुत ज़्यादा अप्रिशिएट कर रहे हैं। उन वो इस आपके इस निर्णय को बहुत सराह रहे हैं, ठीक है? ईश्वर बहुत ज़्यादा सराह रहे हैं, इसी वजह से वो आपको इतनी बड़ी पोजीशन प्रदान कर रहे हैं। यस, आपने बहुत आपने हो सकता है किसी प्रकार का कोई you know निर्णय लिया जो कि बहुत सही रहा आपके लिए, आपके जीवन के लिए। एंड आपने अपनी जो फैमिली है है ना, उसमें आ रही जो समस्याएँ हैं उनको पूरी तरह से ईश्वर को सौंप दिया, क्योंकि आप रिपीटेडली इतनी समस्याओं को फेस करते रहे हैं अपने पारिवारिक जीवन में, अपने वैवाहिक जीवन में आपने repeatedly you know cycle by cycle एक रिपीटेड साइकिल चलता रहा है आपके जीवन में, राइट right? जिसके चलते आप बहुत ज़्यादा हताश होने लग गए थे कि ये चीज़ तो नेवर एंडिंग है, ये नेवर एंडिंग सिचुएशन चल रही है, है ना, जिसकी वजह से आप बहुत ज़्यादा हताश हो चुके थे। एंड uh, मुझे दिख रहा है ये जो आपने सरेंडर किया है, ये सरेंडर वाली uh, ये सरेंडर के भाव जो आपके मन में आए हैं, है ना, अपने जीवन को समर्पित कर दिया है आपने, उसके सुख को, अपने अपने जीवन के सुख को, अपने जीवन के दुख को आपने ईश्वर को पूरी तरह से समर्पित कर दिया है। आपको बता दूं कि ईश्वर आपसे बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं, ठीक है, और आपके जो पार्टनर हैं वो भी आपसे बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं। Can you see this you know love pouring out of this cup? या तो जिस तरह से ये वाटर uh, फ्लो हो रहा है, लाइक अ वाटरफॉल, ये वाटर जो ओवरफ्लो हो रहा है इस कप से, यहाँ पे ये uh, इस you know समंदर में गिर रहा है। एंड आप देखें कि यहाँ पे छोटे-छोटे लोटस के फ्लावर्स भी हैं। यस, सो आपको बता दें कि ये जो कुछ भी, ये जो भी प्यार है आपके पार्टनर का आपके लिए, ये you know एक स्पिरिचुअल लव है, ठीक है, एक दिव्य कनेक्शन है आपका और आपके पार्टनर का, ठीक है, एक डिवाइन प्यार है आपका और आपके पार्टनर का। यस, पास्ट में बहुत लड़ाई झगड़े हुए हैं, बहुत दिल टूटा है, लेकिन आपके पार्टनर डेफिनेटली आपके लिए बहुत कुछ फील करते हैं। एंड uh, जो कुछ भी नेगेटिविटी थी, जो भी नेगेटिव एनर्जी थी आपके जीवन में, वो सब बैकफायर हो गई है, ठीक है। ये हो सकता है uh, जो कोई भी आपके जीवन में uh, था जो आपसे डिस्टेंस हुआ है, जिस जो आपसे दूर हुआ है, ठीक है, यही पर्सन आपके जीवन में इस तरह की कोई नेगेटिव एनर्जी भेजता रहता था, ठीक है। ये मैजिशियन एनर्जी मुझे यही बता रही है कि ये कोई ऐसा पर्सन था जो आपके जीवन से आउट हुआ है, दूर हुआ है, डिस्टेंस हुआ है, और अब आपकी लाइफ डेफिनेटली पीसफुल है। हैप्पीली एवर आफ्टर का कार्ड मुझे यही बता रहा है और विक्ट्री का कार्ड मुझे यही बता रहा है कि आपने जो भी निर्णय लिया है, ईश्वर उस निर्णय को बहुत ज़्यादा सराह रहे हैं और बहुत अप्रिशिएट कर रहे हैं, ठीक है। सो, ये मैसेज आ रहा है आपके लिए। Let's see आपके लिए ओरेकल्स क्या बता रहे हैं। Let's see.
ओरेकल्स क्या बता रहे हैं आपके लिए और क्या मैसेज आ रहा है आपके लिए? ओरेकल्स की तरफ से और क्या मैसेज आ रहा है, क्या मैसेज आ रहा है उनके जीवन में? Okay, this, okay, hmm, yes, right, I take this one also, the world. या किसी की एज थर्टी सिक्स है, किसी की एज ट्वेंटी टू है, किसी का बर्थडे किसी भी मंथ की फिफ्थ को होता है, नाइन्थ को हो सकता है किसी का बर्थडे होता हो, किसी भी मंथ की फोर्थ को हो सकता है आपका बर्थडे होता हो, किसी भी मंथ की बाईस तारीख को, ट्वेंटी सेकेंड को हो सकता है आपका बर्थडे होता हो, ठीक है। सेकेंड फरवरी मैं सुन रही हूँ, second February, fifth of April, fifth of April, fifth of September, fourth of September, twenty second September, okay, third June, या ninth of April, ninth April, ninth of May, ये कुछ डेट्स और एज आ रही थी। ओके, द वर्ल्ड का कार्ड बता रहा है be open to new possibilities in all areas of your life. Yes, तो आपके जीवन में नई पॉसिबिलिटीज आ रही हैं। हो सकता है हर क्षेत्र से आपको बहुत सारी खुशियां मिलने वाली हैं, ठीक है। हर क्षेत्र से पॉजिटिव न्यूज़ आपकी तरफ आ रही है और नई पॉसिबिलिटीज आ रही हैं। हर क्षेत्र से एक नई एनर्जी आपकी तरफ आ रही है, ठीक है, चाहे आपके फाइनेंसेस में हो, चाहे आपके करियर में हो, या फिर आपके रिलेशनशिप्स में हो, ठीक है। तो एक नई उम्मीद जाग रही है, ठीक है, एक न्यू पॉसिबिलिटी आ रही है आपके जीवन में। आपको बताया जा रहा है कि know that you are protected as you face challenges but remain cautious. आपको ये पता होना चाहिए कि आप डेफिनेटली सुरक्षित हैं, आप सुरक्षा घेरे के अंदर हैं, लेकिन आपको बोला जा रहा है फिर भी आपको सावधान रहना है। यस, तो इसी चीज़ का डाउनलोड आया है कि आपके आसपास डेफिनेटली कोई नकारात्मक ऊर्जा है जो आपके सुरक्षा घेरे में प्रवेश करना चाह रही है, ठीक है। इसीलिए मैं आपको बता रही हूँ कि अपने, अ, you know आभा मंडल को और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग करिए एंड अगर हो सके तो सॉल्ट बाथ लीजिए, नमक के पानी से नहाइए, या फिर उसमें किसी प्रकार का कोई गंगा जल डालिए, और अगर, अ, हो सके तो गंगा जल मिलाकर पानी पीजिए, तो उससे भी आपका जो सुरक्षा घेरा है वो और ज़्यादा स्ट्रांग हो जाएगा, ओके। और आपकी जो एनर्जी है वो पूरी तरह से क्लेंज हो जाएगी, नेगेटिव एनर्जी से फ्री हो जाएगी, ओके।
You are ready to bring new and exciting things into your life. Yes, so आपके जीवन में कुछ सेलिब्रेशंस आ रहे हैं, ठीक है, किसी तरह के कुछ फंक्शंस आ रहे हैं, कुछ इवेंट्स आ रहे हैं जिनमें आप डेफिनेटली पार्टिसिपेट करने वाले हैं, ठीक है। एंड कुछ एक्साइटिंग चीज़ें आपके जीवन में आ रही हैं, कुछ पॉजिटिविटी देख रही हूँ मैं, ठीक है। रिलेशनशिप्स में भी बहुत सारी पॉजिटिविटी आती हुई देख रही हूँ मैं, लेकिन फिर भी आपको सावधान रहने के लिए कहा जा रहा है, ठीक है। करियर के एस्पेक्ट से, फाइनेंसेस के एस्पेक्ट से हो सकता है आपके जीवन में कुछ नई उपलब्धियां आए, ठीक है। लेकिन किसी तरह की कोई नेगेटिव एनर्जी है जो आपकी तरफ आ रही इन सारी नई पॉसिबिलिटीज़ को रोकने का प्रयास करे। तो आपको जो भी प्रिकॉशंस लेने हैं मैंने आपको बताए, तो आपको जिन बातों का ध्यान रखना है मैंने आपको क्लियरली बताया है यहाँ पे, आप उन बातों का ध्यान रखिएगा, राइट। या देखते हैं, you have an honest partner. या तो आपके पार्टनर आपके लिए ऑनेस्ट हैं, आपके पार्टनर आपके लिए बहुत ईमानदार हैं, बहुत लॉयल हैं आपके पार्टनर। ये मैसेज आ रहा है आपके लिए। हाई वाइब्रेशन एनर्जी, या तो हो सकता है आपके पार्टनर की एनर्जी हाई वाइब्रेशनल है, प्लस आपकी भी एनर्जी हाई वाइब्रेशनल है, क्योंकि आपका और आपके पार्टनर के बीच का जो रिश्ता है वो मैंने आपको बताया ना, स्पिरिचुअल है, डिवाइन रिश्ता है आप दोनों का, दिव्य रिश्ता है। या it's haters karma season, yes, तो अब आपके हेटर्स के कर्मों का भुगतान करने का सीजन आ चुका है, ठीक है। अब आपके हेटर्स को अपने कर्मों का भुगतान करना पड़ेगा, ये मैसेज आ रहा है यहाँ। Okay, star seed, star powers, yes, मैंने बताया ना स्पिरिचुअल कनेक्शन है आपके पार्टनर का और आपका, आप दोनों स्टार सीड्स हैं, स्टार पावर्स हैं, यानी कि दिव्य शक्तियों का अंश है आप लोग। तो आप इस जन्म से नहीं, आप कई जन्मों से साथ हैं, ठीक है, हर जन्म में आप दोनों साथ रहे हैं। यस, लॉयल मेल, यस, तो आपके पार्टनर आपके लिए लॉयल है, ईमानदार है, ठीक है। और अगर आप कोई मेल हैं, ये वीडियो देख रहे हैं, तो आप अपने पार्टनर के लिए बहुत ज़्यादा लॉयल हैं, बहुत ईमानदार हैं, और वही ईमानदारी आप अपने पार्टनर से एक्सपेक्ट करते हैं। They are casting an evil eye, yes, आपके ऊपर ईवल आई कास्ट करी जा रही है, तो ये मैसेज है, ये एंजल्स आपको बता रहे हैं, ठीक है। तो जो चीज़ें मैंने आपको बताई है उन चीज़ों का बहुत ज़्यादा ध्यान रखिएगा, उनको करिए, और जो भी ईवल आई है वो डेफिनेटली वापस वहीं भेज दी जाए जहाँ से वो कास्ट करी जा रही है। जो भी ईवल आई जहाँ से भेजी जा रही है, ठीक है, उसको प्लीज़ वापस वहीं भेज दीजिए। Please send the evil eye back. जहाँ कहीं से भी जो कोई भी नज़र लगा रहा है उस नज़र दोष को वापस वहीं भेज दीजिए जहाँ से वो नज़र दोष आ रही हो, ठीक है। Please send it back to sender immediately.
Yes, you are healed from trauma. Yes, तो हो सकता है आपको किसी तरह का कोई ट्रॉमा रहा हो, ठीक है, आपने अपने जीवन में लोएस्ट पॉइंट को टच किया है, तो हो सकता है आप किसी डिप्रेशन से निकले हैं, हो सकता है आप किसी तरह के कोई डिप्रेशन में रहे हैं एंड आपने बहुत ज़्यादा दुख झेला है, इतना दुख झेला है जितना नॉर्मल इंसान इतना दुख झेल के निकल कर नहीं आ सकता, ठीक है। तो ये बहुत बड़ी बात है कि आप ऐसे किसी ट्रॉमा से हील हुए हैं और आपने स्वयं को हील किया है। इसी वजह से ईश्वर आपको बता रहे हैं कि आप उनके सच्चे भक्त हैं। यस, आप उनका अंश हैं, इसीलिए आप उनके सच्चे भक्त हैं। ये मैसेज आ रहा है बहुत क्लियर। यस, वन फोर फोर। इसी वजह से ईश्वर आपको प्रोटेक्शन प्रोवाइड करते हैं, वो आपको सुरक्षा घेरे के अंदर रखते हैं, ठीक है। बहुत क्लियर मैसेजेस आ रहे हैं आज। या there is no confusion at all. Public figure, हो सकता है आप पब्लिक फिगर हैं, पॉपुलर हैं, ठीक है, जिस किसी की भी एनर्जी चैनलाइज हो रही है, आप पॉपुलर हैं, पब्लिक फिगर हैं। एनर्जी वैम्पायर, तो हो सकता है आपके जीवन में कोई एनर्जी वैम्पायर है जो आपकी एनर्जी को खींच लेना चाहता है और आप पर नज़र लगाते हैं, आपके जीवन पर नज़र लगाते हैं, ठीक है। ये मेल फीमेल कोई भी हो सकता है, तो आपको ऐसे एनर्जी वैम्पायर से सावधान रहना है, ठीक है। ये भी बताया जा रहा है। Yes, fame, stardom, popular, known, ten ten. तो अगर आपको टेन टेन बहुत ज़्यादा दिख रहा है तो आप समझ लीजिए कि आपके जीवन में फेम, स्टारडम, पॉपुलैरिटी, ये सब कुछ आने वाली है। ये बहुत स्ट्रॉन्ग मैसेज आया आपके लिए। ऐ काश के हम होश में अब आने ना पाए। या तो हो सकता है ये सॉन्ग किसी का फेवरेट है या कोई किसी के लिए याद करके ये सॉन्ग सुन रहा है। ऐ काश के हम होश में अब आने ना पाए। या okay, one more, mother favouritism. So कोई अपनी मम्मी का फेवरेट है, उनकी मम्मी उनसे बहुत ज़्यादा प्यार करती हैं, ठीक है। Okay, you will have lack of time this year but money will be raining on to you. तो इस साल हो सकता है आपके पास समय की कमी रहे, ठीक है, लेकिन आपके ऊपर धन की वर्षा ज़बरदस्त तरीके से होती रहेगी, ठीक है। धन वर्षा होगी लेकिन समय नहीं होगा। Okay, loyal female, wow. So I told you ये बहुत पावरफुल कॉम्बिनेशन है। आप और आपके पार्टनर दोनों लॉयल हैं, लॉयल मेल लॉयल फीमेल दोनों का कार्ड आया है यहाँ पे। ये बहुत ही स्पिरिचुअल कनेक्शन है।
पावर कपल, आप दोनों पावर कपल्स हैं, ठीक है। आप दोनों जब कहीं किसी भी रूम में एंटर होते हैं तो लोग हेड्स टर्न करके आप दोनों को देखते हैं कि ये कौन आ गया, कौन से कपल्स आए, आए हैं। You both, आप दोनों एक दूसरे को कॉम्प्लीमेंट करते हो like a royalty, like king and queen, ठीक है। You are about to shock your haters and your enemies. तो आप शॉक करने वाले हैं अपने हेटर्स को, अपने एनिमीज को। वो आपकी बरकत देख के, आपकी तरक्की देख के शॉक में आ जाएँगे, ठीक है। और जो कुछ भी उन्होंने नुकसान आपको पहुंचाने की कोशिश करी तो वो चीज़ें आपके लिए उल्टा और ज़्यादा कारगर साबित होंगी, वो चीज़ें आपके लिए और ज़्यादा you know फ़ायदेमंद साबित होने वाली हैं, बजाय कि आपको नुकसान पहुंचाने के। ट्रांसम्यूट हो जाएंगी वो, ठीक है। खराब एनर्जी से पॉजिटिव एनर्जी में परिवर्तित हो रही है वो एनर्जी, और यही होगा, ऐसा ही होने वाला है, ठीक है। ये मैसेज आपको क्लियरली बताया जा रहा है। मैंने कभी तुम्हें धोखा नहीं दिया, या सो ये मैसेज आ रहा है किसी की तरफ से, बहुत क्लियर। तो किसी ने किसी को धोखा नहीं दिया, कोई किसी को बोल रहा है, आपको कोई ये चीज़ें बोल रहा है। Okay right. Jealous family member, तो हो सकता है आपकी फैमिली में कोई ऐसा पर्सन है जो एनर्जी वैम्पायर है, है ना, जो एनर्जीज खींचता है दूसरों की, जो बहुत ज़्यादा लोगों के बीच में रहना पसंद करता है, इधर की उधर करना पसंद करता है, ठीक है, सबकी बुराइयां करना पसंद करता है, पूजा पाठ उस पर्सन को बिल्कुल भी पसंद नहीं है। आपकी फैमिली में कोई ऐसा पर्सन है जिसको बहुत जलन होती है सबसे, उस पर्सन के मुंह से आप जल्दी किसी की तारीफ़ें नहीं सुनोगे, बहुत कम लोगों की वो तारीफ़ें करता है, और स्पेशली आपकी तो बिल्कुल भी तारीफ़ नहीं करेगा वो पर्सन। या तो ये डेफिनेटली कोई जेलस फैमिली मेम्बर है, एंड, uh, पॉसिबल है कि ये पर्सन एनर्जी वैम्पायर भी हो, ठीक है। तो ये कार्ड आया है यहाँ पे, your lover is missing you. आपके जो लवर हैं वो आपको मिस कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा याद कर रहे हैं वो आपको। Okay, let's take one more. Okay, R I P, if you touch my divine child, your ancestors want to tell your enemies. तो डेफिनेटली कुछ गड़बड़ करी गई है आपके एनिमीज ने, कुछ तो यहाँ पे षड्यंत्र रचे हैं आपके अगेंस्ट, ठीक है। उन लोगों ने ईवल आई कास्ट करी है आप पर, इसी वजह से आपको चक्कर आ रहे हैं, इसी वजह से आपको बैक पेन हो रहा है, इसी वजह से आपको, अ, you know, अ, हो सकता है हेडेक वगैरह फील हो रहा हो।
छोटे रूप में आपको ऐसा you know समझाया जा रहा है कि ऐसी चीज़ें करी जा रही हैं, लेकिन आप सुरक्षा घेरे के अंदर हैं तो उन चीज़ों का प्रभाव आपके ऊपर नहीं आ पा रहा है, है ना, वो चीज़ें टिक नहीं पा रही हैं, आपको टच करके वो वापस वहीं वापस चली जाती हैं, वापस भेज दी जाती हैं जहाँ से वो आई होती हैं। Yes, you are my type, तो कोई कह रहा है आप उनके जैसे हैं, you are my type. आपके जो पूर्वज हैं वो आपको लेकर के बहुत ज़्यादा प्रोटेक्टिव हैं। यस, पल पल दिल के पास तुम रहते हो। कोई पुराने सॉन्ग सुन रहा है आपकी याद में, या ये मैसेज आ रहा है यहाँ पे, ये जो एंसेस्टर्स की तरफ से आपके लिए जो मैसेज आया है, आपके पूर्वजों की तरफ से जो आपके लिए मैसेज आया है, ये वार्निंग आपके उन हेटर्स के लिए है, उन शत्रुओं के लिए है, उन लोगों के लिए है जो आपसे ईर्ष्या करते हैं। अगर उन लोगों ने आपको कहीं से भी टच करने की कोशिश करी, ठीक है, या नुकसान पहुंचाने की कोशिश करी, तो उन लोगों का हश्र ये होने वाला है। यस, ठीक है, उन लोगों को छोड़ा नहीं जाएगा, बख्शा नहीं जाएगा, बहुत बुरी हालत कर दी जाएगी उनकी। हो सकता है उन या डेफिनेटली उनको बिल्कुल भी क्षमा नहीं किया जाएगा। You complete मी, कोई कह रहा है आप उनको कंप्लीट करते हैं, तो आपके लवर आपको बहुत ज़्यादा याद कर रहे हैं, ये मैसेज आया है। Okay, you seeing signs and symbols, हो सकता है आपको साइंस दिख रहे हैं, सिंबल्स दिख रहे हैं, फ्रीक्वेंटली आपको कुछ साइन दिख रहा है, किसी प्रकार का कोई you know संकेत आपको मिल रहा है कहीं से, right. You are taking more care of yourself, yes, तो आप अपना और ज़्यादा ध्यान रख रहे हैं और यही बात आपको बोली जा रही है कि आपको अपना ध्यान रखना है। आप ईश्वर की मैनिफेस्टेशन है, आप ईश्वर की मनोकामना है। ईश्वर ने आपको you know imagine किया था, उन्होंने आपको मैनिफेस्ट किया है। आप ईश्वर की कल्पना हैं। हो सकता है आप में से कुछ लोगों का नाम कल्पना भी हो, ठीक है। तो आपको ईश्वर ने अपनी मैनिफेस्टेशन से बनाया है। आपके बारे में सब कुछ सुंदर है, आपके बारे में सब कुछ अच्छा है, आपके बारे में सब कुछ दिव्य है। Okay, I can't believe you ignore me. Yes, so किसी को बिलीव नहीं हो रहा कि आपने उनको इग्नोर कर दिया, ठीक है, आपने उनको कोई भाव नहीं दिए।
हो सकता है उन्होंने आपको इनडायरेक्टली हर्ट किया हो, कुछ दुख पहुंचाया हो, इस वजह से आपने उनके ऊपर ध्यान देना बंद कर दिया, right. I made a wrong choice, उनको बहुत पछतावा है इस बात का, या उन्होंने कुछ गलत निर्णय लिया, उन्होंने कुछ गलत फैसला किया, ठीक है, उन्होंने कुछ गलत चॉइस करी, ठीक है, गलत चयन किया उन्होंने कुछ, और उनको बिलीव नहीं हो रहा कि आपने उनको इग्नोर किया। यस, मुझे ये भी दिख रहा है कि आप इग्नोर करने में माहिर हैं, आप लोगों को बहुत आसानी से इग्नोर कर देते हैं, ठीक है। आपको अगर किसी व्यक्ति में कुछ you know कुछ फिशीनेस दिखता है, कुछ अजीबोगरीब हरकतें उनकी तरफ से कुछ दिखती है, तो आप उनको इग्नोर कर देते हैं बड़ी सरलता से। पास्ट लाइफ क्वीन और किंग, यस, मैं आपको बता रही थी ना, हो सकता है आप पिछले जन्म के कोई राजा या रानी है, कोई किंग या क्वीन है, रॉयल्टी है। सो यस, ये बहुत रॉयल एनर्जी मुझे फील हो रही है, बहुत रॉयल कपल की एनर्जी मुझे फील हो रही है। हो सकता है आप और आपके पार्टनर कोई रॉयल्टी थे। फ्रेंड्स, ये मैसेज सबके साथ रेजोनेट नहीं होगा। Take it only if it resonates with you. अगर ये आपकी सिचुएशन के साथ रेजोनेट होता है प्लीज़ तभी इसको कंसिडर करिएगा, ठीक है। जो भी यहाँ पे राशियाँ मैंने आपको बताई उन राशियों के अकॉर्डिंग आप इसको रिलेट कर सकते हैं, ठीक है। हो सकता है आपकी राशि मेष राशि भी हो, हो सकता है आपकी राशि कर्क राशि हो, मिथुन राशि हो, मीन राशि हो, कुंभ राशि हो सकती है, तुला राशि भी हो सकती है। तो ये कुछ राशियां यहाँ पे आ रही हैं, राइट। एक बार देख लेते हैं आपके लिए क्या लेटर्स आ रहे हैं, क्या लेटर्स और नंबर्स हैं। ओके, बहुत सारे नंबर्स आए हैं। W M, I am listening B M W, okay, या टेन टेन, सी कंफर्मेशन। तो आपके जीवन में डेफिनेटली जजमेंट आया है, ईश्वर ने आपके फेवर में फैसला सुनाया है, ठीक है। आपके जीवन में नेम, फेम, पॉपुलैरिटी आ रही है, okay. Okay, number six, fifteen, twenty four, number six confirmation है, नंबर सिक्स बहुत स्पेसिफिक आया है। June month, six of June, fifteen June, twenty fourth June, या fifteenth of September, six of September, twenty fourth September. कुछ ज्वेल से रिलेटेड आ रहा है, ज्वेल, हो सकता है किसी की एज 49 है, 48 है। 1994, 1998, 1997, ये कुछ ईयर्स आ रहे हैं। 1984, 1987, 1989, या अप्रैल, अगस्त, सितंबर, जुलाई, जून, ये मंथ आ रहे हैं यहाँ पे। Number 4, 13, 22, number 9, 18, 27, number 6, 15, 24, sixth of April, ninth of August, या fourth August, ninth August, twenty second of July, thirteenth of July, ये कुछ डेज आ रहे हैं कुछ, या Ram, R M, Ram, J W L, Jewel, Q, royalty, yes again royalty, royal, okay, C G, C G, C D, के डी सी अगेन, ये डी सी कुछ आया है यहाँ पे फिर से, कि Delhi, Delhi, D L H, D L F, या D L F, hmm, J W M, J W Marriott, Q R, कुछ क्यू आर कोड की बात हो रही है, Q R code, hmm, Chandigarh, Gujarat, G J Gujarat, या ये कुछ स्टेट्स आ रहे हैं यहाँ पे, गुजरात, राजस्थान, वेस्ट बंगाल, हम्म, जेड जेड। हो सकता है किसी को नींद आ रही है तो कोई बहुत ज़्यादा स्लीपी फील कर रहा है, समबडी is sleepy, या हो सकता है या किसी को नींद आ रही है बहुत ज़्यादा। हम्म, आरसी, हो सकता है कोई अपनी, अ, गाड़ी का, अपनी व्हीकल का आरसी की बात कर रहा है कोई। हम्म, कुछ व्हीकल की बात हो रही है, आरसी व्हीकल। हम्म, विमेन, कुछ वुमेन की बात हो रही है, वुमेन। हम्म, कुछ नेम्स आ रहे हैं क्या यहाँ पे?
Rahul R H L C D किसी का नेम का इनिशियल है है ना? क्विज या तो कोई क्विज देख रहा है या कोई क्विज सॉल्व कर रहा है? लेजी हम्म एफडी से रिलेटेड कुछ बात चल रही है। FD right R H okay so ये कुछ लेटर्स और नंबर्स आ रहे हैं, ये कुछ स्पेसिफिक लेटर्स हैं स्पेसिफिक नंबर्स हैं। आपके लिए कहीं पर स्पेसिफिक हो सकते हैं। ठीक है, आपको बेटर पता है ये कहाँ पर आपसे रिलेट कर रहे हैं। Okay so do not force the reading friends take it only if it resonates with you अगर ये आपके साथ रेजोनेट हो तभी इसको कंसिडर करिएगा। Otherwise please ignore okay so इसी के साथ मैं ये रीडिंग कंक्लूड करती हूँ friends thank you so much thanks a lot and I hope and pray for the best for all of you and जय श्री राम।